नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि rupees four eight three zero is distributed among P Q and R as if their share is decreased by rupees five, rupees ten and rupees fifteen respectively, the ratio change changed as three ratio four ratio five, what was the share of P. ठीक है, ये दिया गया है कि फोर एट थ्री जीरो है एक अमाउंट है, वो पी क्यू आर में डिवाइड किया गया, ठीक है। अगर उसका शेयर यानी पी का शेयर अगर पांच से घटाते, ठीक है, पी का शेयर अगर हम पांच से घटाते, पी का शेयर अगर हम पांच से घटाते, क्यू का शेयर अगर हम दस से घटाते और आर का शेयर अगर हम पंद्रह से घटाते हैं, तो जो Ratio है पी क्यू आर का वो चेंज हो जाता तीन Ratio चार Ratio पांच में, ठीक है, क्लियर है। तो इनिशियली जो P plus Q plus R यानी तीनों मिलाकर जो अमाउंट था वो क्या था, अड़तालीस सौ तीस, ठीक है, तीनों मिलाकर P plus Q plus R मिलाकर क्या था, अड़तालीस सौ तीस रुपया, ठीक है। अब जो है अगर P का हम पांच रुपया हटाएं, Q का अगर दस और R का पंद्रह हटाएं तो अमाउंट क्या हो गया, P plus Q plus R क्या हो गया, P plus Q plus R क्या हो गया, वो हो गया अड़तालीस सौ रुपया के बराबर, ठीक है। यानी पंद्रह और दस पच्चीस और पांच, यानी टोटल तीस रुपया घट गया। टोटल क्या हुआ, तीस रुपया घट गया। तो अब जो है अमाउंट हो गया अड़तालीस सौ रुपया के बराबर, पहले था अड़तालीस सौ तीस रुपया के बराबर, क्लियर है। अब देखिए क्या है कि अब जो है Ratio वो चेंज होकर हो गया तीन Ratio चार Ratio पांच, तो यानी तीन Ratio चार Ratio पांच इस अड़तालीस सौ रुपये के ऊपर हुआ होगा। तीन Ratio चार Ratio पांच जो अमाउंट है, जो Ratio का शेयर है, ठीक है, मतलब जो शेयर का Ratio है, सॉरी, जो शेयर का Ratio है वो आपका अड़तालीस सौ के ऊपर होगा, अड़तालीस सौ के ऊपर होगा, यानी तीन चार और पांच, ठीक है, पी क्यू आर ये क्या है, तीन चार और पांच के Ratio में चेंज हो गया, ठीक है। तो इसका जो वैल्यू होगा यानी पांच चार नौ और तीन बारह का वैल्यू क्या होगा, अड़तालीस के, अड़तालीस सौ के बराबर होगा, ठीक है। तो बारह यूनिट का जो वैल्यू होगा, ट्वेल्व यूनिट का जो वैल्यू होगा वो आपका अड़तालीस सौ के बराबर होगा। तो एक यूनिट का जो वैल्यू होगा चार सौ के बराबर होगा, चार सौ के बराबर है। क्लियर है, ये चीज क्लियर है आपको? एक यूनिट का वैल्यू चार सौ के बराबर होगा, ठीक है। तो यानी P जो है, P का जो चेंज अमाउंट है वो कितना होगा, बारह सौ के बराबर होगा, बारह सौ के बराबर, यानी तीन यूनिट है। P का जो चेंज अमाउंट है वो तीन यूनिट है और तीन यूनिट का वैल्यू क्या होगा, बारह सौ के बराबर होगा। ये चेंज वाला है, ये रिड्यूस्ड वाला है ना, रिड्यूस्ड वाला, घटा हुआ अमाउंट है। तो जो पूछ रहा है क्या कि what was the share of P, मतलब P का शेयर क्या था, ठीक है, पहले कितना था, तो घट के बारह सौ रुपया हो गया, घट के क्या हो गया, बारह सौ रुपया हो गया। कितना उसने घटाया, पांच रुपया उससे घटा था, यानी पहले कितना था, बारह सौ पांच रुपया था। तो ऑप्शन नंबर आपका दो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बारह सौ पांच। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Among 132 examinees of a certain school the ratio of successful to unsuccessful student is nine is to two. Had four more student pass then the ratio of successful to unsuccessful student would have been. ठीक है, कह रहा है कि 132 एग्जामिनीज है, 132 जो है एग्जामिनीज है, मतलब एग्जाम में अपीयर हुए, उसमें से सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल, सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल का Ratio नौ Ratio दो दिया है, ठीक है। और कह रहा है कि अगर चार स्टूडेंट जो है और पास हो जाते हैं, चार स्टूडेंट और पास हो जाते हैं, तो अब जो है सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल का Ratio क्या होगा, ठीक है। तो ये टोटल एग्जामिनीज है, यानी नौ दो ग्यारह, ठीक है। तो ग्यारह का वैल्यू कितना के बराबर दिया है, 132। टोटल एग्जामिनीज कितने हैं, 132, ठीक है। तो ग्यारह का जो वैल्यू दिया है, ग्यारह यूनिट का जो वैल्यू दिया है वो 132 के बराबर है, तो एक यूनिट का जो वैल्यू है बारह के बराबर होगा, यानी बारह नंबर एक सौ आठ, ठीक है। तो एक सौ आठ जो है और यहाँ पे चौबीस, मतलब सक्सेसफुल जो है 132 में से 108 सक्सेसफुल है और अनसक्सेसफुल 24 है, ठीक है। अब क्या कर रहा है कि इसमें से चार जो है और पास हो जाते हैं, यानी चार और सक्सेसफुल हो जाते हैं, ठीक है। तो इसमें से माइनस चार होगा, ये अब हो जाएगा 112 और ये हो जाएगा आपका 20, ये हो जाएगा 20। तो इसका Ratio पूछ रहा है, तो ये अट्ठाईस Ratio पांच के बराबर होगा, अट्ठाईस Ratio पांच के बराबर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर चार होगा, करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट।